बिस्मिल्ला रहमान रहीम, Assalamualaikum students, students how are you students हमने रुखना नहीं है हमने आगे पढ़ते जाना है, today we are going to start our maths work, today is day 13, आज हमारा दे है day 13, आज last day हमने maths में अपनी counting को complete किया था, आज हम write करेंगे what comes before and what comes after, what comes before का मतलब होता है कि पहले क्या आता है और what comes after का मतलब बाद में क्या आता है ठीक है जैसे कि सबसे पहले what comes before 22, 21 ठीक है what comes before 70, 16, 16 ठीक है अब after पर आजे है what comes after 45, 46 what comes after 33, 34 आपको बता हूँ कि before का मतलब होता है पहले और after का मतलब होता है बाद में जैसे कि what comes before 22, 21 what comes after 45, 46 अब आप लोग ने यह वाले पेज़ पे what comes before and after done करने है अब next page पे है next page पे आप लोग ने done करना है what comes between ठीक है what comes before and after आप लोग ने done करने के बाद आपने डान करना है what comes between के मिड में क्या आता है फिर हमारे काउंटिंग मली लाइन कब्रीड हो जाती है 54, 55, 56, 22, 23, 22, 23, 33, 36, 37, 38, 45, 46, 47 चीक है यह होता है what comes between what comes before and after दन करने के बाद आपने यह वाला page दन करना है यह two pages का आपका work है चीक है बहुत easy है हमने रुपना नहीं है students आगे बढ़ते चाना है के तो स्व़ें आला हवावी है